हरियाणा की जीत ने यह प्रमाणित कर दिया है कि देश प्रगति और विकास के साथ है। राहुल जी, संकोच भी नहीं होता है आपको देश के भले और साधारण लोगों को, सहज लोगों को जाति और धर्म की राजनीति में धकेलने का। दूसरी
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। देश को जाति में और देश को धर्म में बांटने वाले राहुल गांधी को हरियाणा ने उन्हें बाहर निकाल दिया और नकारा Lalu Yadav के दामाद को भी हरियाणा की जनता ने सबक सिखा दिया है। ये तमाम बातें कहनी है युवा चेतना वाले Rohit Singh की। आपको बताएं तो युवा चेतना के अध्यक्ष Rohit Singh ने ला, Lalu Yadav पर तो बड़ा हमला बोला ही है। हरियाणा चुनाव को लेकर के उनकी प्रतिक्रिया अब सामने आई है। एक तरफ Lalu Yadav के दामाद तेज प्रताप के चुनाव में हारने को लेकर के उन्होंने हमला बोला, तो वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी पर भी बड़ा बयान दिया है Rohit Singh ने। क्या कुछ कह रहे हैं Lalu Yadav और साथ ही साथ कांग्रेस को लेकर के किस तरीके से उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी है, ये आपको सुनवाते हैं।
हरियाणा की जीत ने यह प्रमाणित कर दिया है कि देश प्रगति और विकास के साथ है। जिस प्रकार कांग्रेस पार्टी के युवराज और वर्तमान में विपक्ष के नेता के पद पर आसीन श्रीमान राहुल गांधी जी देश को जाति और धर्म के चूल्हे में जबरदस्ती झोंकना चाहते थे, उससे यह स्पष्ट हो गया कि देश की जनता ने जिस प्रकार केंद्रीय राजनीति में कांग्रेस पार्टी और इंडी गठबंधन को लगातार तीसरी बार विपक्ष में बैठा दिया, उसी प्रकार हरियाणा विधानसभा के चुनाव में परिवारवादी राजनीति, जातीय राजनीति और धर्म की उन्मादी राजनीति से तौबा कर लिया है। राहुल जी, संकोच भी नहीं होता है आपको देश के भले और साधारण लोगों को, सहज लोगों को जाति और धर्म की राजनीति में धकेलने का। दूसरी बात, bihar के भ्रष्टाचारी सल्तनत के सबसे बड़े मसीहा लालू प्रसाद यादव जी के दामाद भी हरियाणा के विधानसभा चुनाव में बुरी तरह से हार चुके हैं। लालू जी ने अपना विशेष दूत भेजा था अपने दामाद को चुनाव जिताने के लिए, लेकिन जनता ने रिजेक्ट कर दिया। मतलब जनता ने जहां एक तरफ धर्म और जाति की राजनीति करने वाली कांग्रेस पार्टी को घर बैठा दिया, वहीं भ्रष्टाचार की राजनीति के जनक Lalu Yadav के परिवार के लोगों को भी जनता ने नकार दिया है, रिजेक्ट कर दिया है। यह प्रमाणित करता है आने वाले समय में विकास और प्रगति की राजनीति की गाड़ी दौड़ती रहेगी। जाति, धर्म और भ्रष्टाचार की राजनीति की पैरोकारी करने वाले लोगों की राजनीति घर बैठ जाएगी। आज तो लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी की पुण्यतिथि है, उस पर भी हम उनको नमन करते हैं कि आज के दिन जनता ने ऐसा मैंडेट दिया जिससे स्पष्ट हो गया परिवारवादी राजनीति अब देश में नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।